चलिए, आज हम लोग human excretory system की बात कर लें, जो कि बहुत ही ज़्यादा important होता है, human excretory system में बात करें, तो सबसे पहले आप यहाँ पर दो tube observe कर पा रहे हों, ठीक है, यह जो दोनों tube होता है, उसमें से एक tube का हम लोग नाम देते हैं, देखे वेना केवा, दूसरे का नाम एरो हम लोग एरोटा लिख रहे हैं, उसमें नाम देते हैं, renal artery, ठीक है, और उसे नाम देते हैं, renal vein, एक होता है जो blood लेकर आता और दूसरे होता है, जो blood लेकर जाते हैं, ठीक है, तो हम यहाँ पर bracket में लिख सकते हैं, यहाँ पर लिख देते हैं, renal artery, renal artery, दूसरा होगा renal और रेपन और रिनल घन के लाज राट और यह लन्म हो ने के बाद ब्लड को ले जाएगा और जो लेकर आएगा रेइनल आर्टरी के नाम से जाना जाएगाए कि लीग बात करें लिए मुझ पहले हम किड़नी के str encontra को समझ लेते हैं ठीक है कि किड़नी के structure मे pagar तो सबसे पहले कीडिनी के आऊटर कवरि इन जो होते हैं इस प्रकार से, उसे क्या नाम देंगे, रिटनल कैपसूल. ठीक है? से क्या नाम देंगे सरे? रिटनल कैपसूल ठीक है. उसके बाद, यहां किडनी में टीन अलग अलग पा्ठ होते हैं. मतलब आप यू समझ लीजिए कि कि इवनी को इन हिश्व में बाट आजया है सबसे बाहर वाला हिस्सा कोटेक्स के नाम से जाना जाएगा बीच वाला हिस्सा मेडूला के नाम से जाना जाएगा और इधर वाला हिस्सा पहले इसके नाम से जाना जाएगा तो सबसे पहले यहाँ पर आप यह समझ लीजिए कि यहाँ पर बहुत सारे ट्रेंगलर स्टॉक्चर पाये जाते हैं इस strangler structure का नाम देते हैं medullary pyramids क्या नाम देंगे सर medullary pyramids very good medullary pyramids अब देखिए इधर वाला जो हिस्सा हो गई ये इसे हम लोग नाम देंगे renal हाँ इधर देखिए capsule नाम देए outer covering को फिर इधर का part जो होता है देखिए capsule से लेकर medullary pyramids के बीच में स्पेस होता इतना ये स्पेस का नाम देंगे हम लोग cortex beach वाले का नाम देंगे medullary और इधर वाले का नाम देंगे pelvis ठीक है सर हम लिखते जाते हैं confused ना हो इधर वाले part का नाम देंगे cortex cortex ये हो गया pyramids medullary pyramids भी हम कह सकते हैं इसको उसके बाद ये जो triangular structure देख रहे हैं इसका नाम देते हैं medullary pyramids ठीक है अच्छा बीच बीच में जो gapping दिख रहा होगा आपको पिरामीड के बीच बीच में gapping जो दिखता है इसे हम लोग नाम देते हैं papilla renal papilla renal papilla ठीक है ये जो बीच बीच बला हिस्सा होता जिसमें ये triangular structure है उसको नाम देंगे medulla medulla और यहाँ पर blood vessels पाए जाते है अच्छा बीच बीच में जो gapping आप देख रहे हैं ये इसका नाम देंगे renal column of botany column of botany ठीक है सर उसके बाद इधर चाहिट देखें तो यहाँ से एक tube जो नीचे जाता है इस tube का नाम देंगे urator इस tube का नाम क्या रखेंगे सर यूरेटर ठीक है सर इसमें जो blood लेकर आएगा जो blood लेकर आता है उसे नाम देंगे renal artery renal artery और जो clean होने के बाद blood लेकर जाएगा tube उसे नाम देंगे renal vein ठीक है सर इधर वाला हिस्सा जो होता है इस region को बनाम देते हैं pelvis बीच वाला medulla इधर वाला cortex ठीक है सर इस प्रकार से यहाँ से tube नीचे आता है अब इस diagram में समझ ये बात यह देखिए सबसे पहले हमने यहाँ पर लिख दिया है renal capsule जो outer covering होता है किड़नी के उपर उसे नाम देते रिनल capsule फिर बीच वाला हिस्सा का नाम देते हैं medulla इधर वाले का हिस्सा का नाम देते हैं cortex और इधर वाले का नाम देते और यह जो ट्यू उपर से नीचे आराई से नाम देते हैं urator क्या नाम देंगा सर इस वो urator ठीक है सर अभी जस्ट आपको पता है जो dirty blood लेकर आते हैं उसका नाम होता क्या renal artery और clean होने के बाद साफ होने के बाद जो लेकर जाएंग उसका नाम होगा renal veins ठीक है सर आगे य 500 to 700 ml ml यह भरने के बाद urator के जरीए बाहर आ जाते हैं अब नीचे का structure है इसको आप समझेगा बढ़ियां से किड्नी का structural or functional unit होता वो nephron होता है जो कि आप इस diagram में देख सकते हैं ठीक है इसे हम लोग kidney का structural और functional unit के नाम से जानते हैं ठीक है इसी को हम लोग nephron के नाम से study क करते हैं ठीक है तो सबसे पहले इसमें हम लोग जानते हैं कि जो लेकर आता उसका नाम होता है renal artery और जो लेकर जाते है renal veins यहाँ पर जो गुच्छा देखते हैं blood capillary का उसे नाम देते हैं glow merolus इसको भी हम लिग देते हैं इस गुच्छे का नाम देते हैं glow merolus और यह जो double wall cup like structure अब देखते हैं जो इस प्रकार से ऐसे करके है इसे नाम देते हैं bowman's capsule ठीक है तो bowman's capsule और glow merolus यह दोनों मिलकर बनाते हैं इस दोनों को collectively नाम देते हैं malpesian body उसको भी लिग देते हैं यहीं लिग देते हैं malpesian body malpesian body में कोन कोने structure मिलकर बनता है यह पहला हो जाएगा आपका glow merolus और दूसरा हो जाएगा bowman's capsule यह दोनों collectively किसे नाम से जाना जाएंगे malpesian body के नाम से ठीक है उसको पहला जो टेड़ा pipe अब देख रहे होंगे यहाँ पर यह जो पहला टेड़ा pipe start होता है इसे नाम देते PCT PCT का पुड़ा नाम होता है proximal convolated tubule यह हम लिख देते हैं proximal convolated tubule इसमें सबसे ज़्यादा reabsorption होता 70 to 80% 70 to 80% reabsorption सबसे ज़्याद है किड्नी के अंदर तीन मेन काम होते है नेफ्रोन में अपने यह नेफ्रोन जो देख रहा है किड्नी के अंदर का structure होता है millions के नंबर में ऐसे नेफ्रोन पाए जाते हैं ठीक है ओके तो यह जो नेफ्रोन होता वाओ उसे हम लोग स्ट्राक्चरल और functional unit बोलते हैं सबसे पहले देखे dirty blood को लेकर आएगा renal artery यहां glomerulus में filtration होगा filtration नहीं ultrafiltration होता है तीन काम होता है पहला होता ultrafiltration दूसर रियब्जरबेशन तीसरा secretion फिर से repeat कर दें पहला होगा ultrafiltration दूसरा क्या होगा सर रियब्जरबेशन तीशरा क्या होगा secretion होगा यह तीन important work जो है हमारे kidney के अंदर perform के जाते हैं ठीक है सर चलिए तो renal artery सबसे पहले dirty blood को ले कर आएंगे यह जो गुच्छा आप देख रहे blood capability that is called glomerulus और यह जो ले कर जाते clean blood होने के बाद renal veins अच्छा यहाँ पर यह जो डबल वाल काप लाए के structure उसका नाम देते है moments capsule यह जो पहला टेड़ा pipe होता उसका नाम होता है PCD जो 70-80% reabsorvation करेंगे यह जो tubular part अब देखते हैं इसका नाम होता है loop of handless क्या नाम देंगे सर लूप of handless इसमें भी यहाँ से जो नीचे part आता है यहाँ तक इससे नाम देंगे उपर सिर जो नीचे आ रहा उसके बोलते है descending इसे क्या नाम देंगे descending limbs जो part उपर जा रहा उसके नाम क्या देंगे आप लोग खुदी गेस कर सकते हैं ascending limbs इस दोनों में sodium की water की absorption यह करती है फिर यहाँ के बाद यह जो टेढ़ा pipe आप देख रहे हैं वापस से इसका नाम होता है DCT DCT का पुरा नाम होता है distal distal convolated tribune फिर यह जो सीधा pipe आप देख रहे हैं इसका नाम होता है collecting duct और ऐसे से एक collecting duct से 30,000 नाफरोन जुरे होते हैं और यही collecting duct आपके medulary pyramid जो आपको बताया थे kidney के अंदर इस प्रकार से जो triangular structure होते हैं उसका नाम क्या देते थे medulary pyramids यही collecting duct से मिलकर बना होता medulary pyramids और बीच बीच में जो gapping आपको दिखता नजर आता होगा इसे नाम देते हैं renal column of bartini ओके good luck यहां से आगे next day बताएंगे अगले system को जिसमें हम लोग करेगा human circulatory system कल के वीडियो में ओके good luck to you all